नमस्ते, मैं हूँ आचारे प्रतिष्ठा, हम सब चाहते हैं कि हमारी कमर पतली दुबली छरहरी रहे, जाहे महिलाये हैं या पुरुष, जितना भी हमारा साइट का जमा हुआ हुआ फैट है, उसको आप योग के माध्धम से कैसे दूर कर सकते हैं, कैसे अपनी कमर को शेप मे पिला सकते हैं, ये आपको बताऊंगी मैं आज के एपिसोड में, लेकिन उससे पहले आज का योग विचार जो चलेगा, वो भटकेगा भी, ठकेगा भी, गिरेगा भी, लेकिन अपने गंतव्य तक पहुँचेगा भी, ये सब यात्रा का अंग हैं, जीवन के उतार, चड़ाव से विचलित ना हो अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी कमर पफिक्ट शेप में रहें, तो आपको करने हैं योग की आसान सी क्रियाएं सीधे खड़े हो करके, सीधे खड़े हो करके करेंगे म्रिणाल गती का भ्यास, उसके लिए आप 80-50 मिला करके खड़े हो जाएंगे, सास भरते हुए हाथो को ऊपर उठाना, और इस प्रकार से हाथों को आपस में मिला लेना, मुठी बना लेना, उंगली को सीधा कर लेना, और सास भरते हुए शरीर को राइट साइद में जुकाना, सास छोड़ते हुए वापिस आ जाना, सास भरते हुए लेफ्ट साइद में जुकाना, सास छोड होते हुए वापिस आजाना इसक्रिया को दस बार तक आप दोराएंगे और दस बार करने के बाद हाथ को वापिस ले आएंगे दस बार ऐसा करने के बाद आप करेंगे सकंध गति का अभ्यास जिसके लिए आप इसी तरह से खड़े-खड़े हाथों को सामने की और कि सांस भरते हुए ट्विस्ट करना सांस छोड़ते हुए वापिस आजाना दस बार आप इसका अभ्यास करें और तीसरे अभ्यास में कौन आसन का अभ्यास लेंगे जिसमें आप अपने पैरों को कंधों से दुगनी चोड़ाईमें खोल लेंगे एक हाथ को सर के उपर सीधा कर लेंगे, दूसरे को अपने थाई से चिपका करके रखेंगे, सांस भरते हुए पूरा का पूरा जुकना, दाई तरफ सांस छोड़ते हुए वापिस आ जाना, सांस भरते हुए बाई तरफ सांस छोड़ते हुए वापिस आ जाए इसको भी आप दस बार तक करें और फिर हातों को मिला ले पैरों को थोड़ा सा नस्दीक ले आए शरीर को पूरी तरह से धीला छोड़ दें जाने से पहले हमारे नुस्खे ज़रूर लेते जाएगे कमर पर जमी हुई चर्वी को दूर करने के लिए आप अपनी चाय को रिप्लेस कर दें लेमन टी से और साथ में आप सिनिमन स्टिक लें यानि दाल चीनी की एक स्टिक लें और उसको आधा कर दीजे आधी स्टिक को एक कप पानी में बॉइल करें जब पानी आधा कप रह जाए तो उसका सेवन दिन में दो से तीन बार करें इन ख्रियाओं का अभ्यास करें जो नुस्खे बताए गए हैं उनका अभ्यास करें